लोकसभा चुनाव 2024 के दूसरे चरण के मतदान के लिए प्रचार अभियान जोर शोर से जारी है। BJP के सभी दिग्गज नेताओं ने प्रचार अभियान की कमान अपने अपने हाथों में संभाल ली है। इसी कड़ी में राष्ट्रीय अध्यक्ष जयप्रकाश नड्डा ने महाराष्ट्र के Buldhana जिले में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि पहले देश में राजनीतिक दल चुनाव के दौरान अच्छे नारे लगाते थे, लोक लुभावने वादे करते थे और चुनाव के बाद सब कुछ भूल जाते थे, वोट बैंक की राजनीति करते थे। इसके लिए लोगों को जिस तरह से लड़ाने का काम किया जाता था, जाति के एक जाति के लोग को दूसरे जाति के लोगों से लड़ाना, धर्म को लेकर धर्म से लड़ाकर लोगों को विभाजित करने का काम सत्ता के लिए और सत्ता रास्ता प्रशस्त करते थे। वहीं प्रधानमंत्री narendra modi जी के आने के बाद भारत की राजनीति मतदाताओं के प्रति जिम्मेदारी की राजनीति हो गई है। वोट बैंक की राजनीति की वजह से रिपोर्ट कार्ड और विकास की राजनीति हो गई है। यानी यूं कहें कि प्रधानमंत्री narendra modi के आने के बाद विकास का कार्य जो है वो तेजी से हुआ है। जेपी नड्डा ने इस दौरान विपक्ष पर तीखा हमला किया है। साथ ही लोगों से ये अपील की है कि वोट बैंक और परिवारवाद की राजनीति से बचे और विकास के नाम पर जो वोट देते हैं वो विकास के नाम पर दे, ताकि आपके क्षेत्र का विकास हो सके।
हो सके तो वोट बैंक की राजनीति करो, इलाके को इलाके से लड़ाओ, जाति को जाति से लड़ाओ, धर्म को धर्म से लड़ाओ, जिस तरीके से भी विभाजित करके वोट को अपने सत्ता पर आने का रास्ता प्रशस्त करो। लेकिन modi जी के आने के बाद भारत की राजनीति वोटर के प्रति जिम्मेदारी की राजनीति हो गई। वोट बैंक की राजनीति की जगह पर अकाउंटेबिलिटी की राजनीति हो गई। वोट बैंक की राजनीति की जगह पर रिपोर्ट कार्ड की राजनीति हो गई और वोट बैंक की राजनीति से निकल करके विकासवाद की राजनीति हो गई। विकास के ऊपर हम चल पड़े। और इस।